तो इस वीडियो में हम शॉर्ट वीडियोस पे custom thumbnail कैसे लगाते हैं कुछ इस तरीके से वो देखने वाले हैं। तो चलिए बिना कोई देरी के कार्यक्रम शुरू करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं कि कस्टम थंबनेल्स हम ऑलरेडी अपलोडेड Shorts पे नहीं लगा सकते, ये सिर्फ हम Shorts अपलोड करते समय ही डाल सकते हैं। तो सबसे पहले आपको शॉर्ट वीडियोस में एक फ्रेम thumbnail के लिए बना लेना है। फिर जब वीडियो रेडी हो जाएगी तो आपको अब इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, क्रिएट ए शॉर्ट पे टैप करके आप अपना शॉर्ट वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है और नेक्स्ट पे टैप करना है। फिर जब आप इस स्क्रीन पे पहुंच जाओगे तो आपको यहाँ पे छोटा सा पेंसिल का आइकन देखने को मिल जाएगा। आपको इस पे टैप करके उस फ्रेम को इस तरीके से स्लाइड करके आप सेलेक्ट कर सकते हो। और अगर आपने thumbnail के लिए एक भी फ्रेम नहीं बनाया तो आप अपने वीडियो का बेस्ट फ्रेम चूज कर सकते हो। फिर आपको टाइटल डाल के इसे अपलोड कर देना है। फिलहाल आप ये सिर्फ मोबाइल से कर पाओगे क्योंकि अभी तक डेस्कटॉप पर ये फीचर अभी अवेलेबल नहीं हुआ है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाकी thank you so much for watching, good bye.